Hello dear students, you are welcome to my YouTube channel Rashid Anjum sir junior foundation. आज हम लोग एक्सरसाइज 3.4 के इंट्रोडक्शन को देखने वाले हैं, जहां पे हम लोग कुछ स्पेशल पैरेललोग्राम्स के बारे में डिस्कस करेंगे, जानेंगे कि कैसे कैसे पैरेललोग्राम्स होते हैं। बेसिकली मैं यूं कहूं कि पैरेललोग्राम्स के काइंड्स को हम लोग देखने वाले हैं, जिसमें जो सबसे पहला है जो हमें जानना है वो है बेटा Rhombus. ठीक है, तो सबसे पहले फटाफट से हेडिंग लगाओ Rhombus. ठीक है, Rhombus जल्दी लगाओ हेडिंग। देखो अब ये Rhombus जो है ना वो होता है क्या है, Parallelogram के बारे में तुम्हें पता है ना कि Parallelogram एक ऐसा सिंपल क्लोज्ड फिगर होता है जिसके, जिसके जो है ना पूरे अपोजिट साइड्स पैरेलल होते हैं। अपोजिट साइड्स पैरेलल होने का मतलब एग्जैक्टली क्या होता है, यहाँ पे आप समझ लो अपोजिट साइड्स के पैरेलल होने का मतलब होता है कि ये वाला साइड इसके पैरेलल हो जाएगा और एग्जैक्टली ये वाला साइड इसके पैरेलल हो जाएगा। ठीक है, तो इसे हम लोग Parallelogram कहेंगे। अब Rhombus भी जो है ना एक तरीके का Parallelogram है। अब वो कैसा Parallelogram है तो यहाँ पे पहले डेफिनेशन लिख देते हैं, उसके बाद फिर हम समझाते हैं। ए Parallelogram, ए Parallelogram देखो शॉर्टकट में ऐसे लिखेंगे, a parallelogram whose, whose all sides, whose all sides are equal, all sides are equal। ठीक है, एक ऐसा Parallelogram जिसके सभी साइड्स इक्वल हैं उसे हम लोग बोलेंगे Rhombus। एग्जैक्टली इसका जो फिगर होगा वो कैसा होगा यहाँ पे ध्यान देना। ये देखो, ये हमने क्या बनाया बेटा, एक Parallelogram बनाया और Parallelogram ही हमारा एक Rhombus होता है। तो हम क्या करेंगे ना, यहाँ पे ये ऑल साइड्स तो इक्वल नहीं है, तो ऑल साइड्स हम इसको इक्वल करते हैं। ऑल साइड्स इक्वल कैसे होगा, हम इधर से काटना छाटना शुरू किए और एग्जैक्टली हम यहाँ तक चले आए। अब यहाँ पर आकर कर करके देखो ऑल साइड्स हम इक्वल कर रहे थे, हम यहाँ पे इक्वल कर दिए। अब हम इसको इससे मिला देंगे, ये एग्जैक्टली हमारा ये बन जाएगा Rhombus। तो Rhombus भी एक Parallelogram ही हुआ जिसके ऑल साइड्स कैसे हैं बेटा, तो ऑल साइड्स इसके इक्वल हैं। तो अब यहाँ पे देखो कुछ कुछ बातों को ध्यान में रखना पड़ेगा। सबसे पहले हम नेमिंग कर देते हैं और नेमिंग में बेटा इसका नाम लिखते हैं ए बी और ये रहा सी और ये रहा डी। अब इस ए बी सी डी में जब ये रोम Parallelogram Rhombus बना तो इसके ऑल साइड्स इक्वल हो गया। ऑल साइड्स इक्वल बोले तो ए बी के बराबर डी सी हो गया और यानी ए बी के बराबर डी सी गया, सभी के सभी साइड्स यहाँ पे इक्वल हैं। तो हम सबसे पहला कॉन्सेप्ट यहाँ पे ये लिखने वाले हैं कि ए बी जो है वो इक्वल हो जाएगा बी सी के और बी सी इक्वल हो जाएगा सी डी के और सी डी इक्वल हो जाएगा डी ए के। Exactly all sides are equal. यहाँ पे आपने ये वाला जो कॉन्सेप्ट लिखा वो डेफिनेशन से लिखा।
कि यहाँ पे ऑल साइड्स इक्वल होंगे। अच्छा, जब Parallelogram है तो Parallelogram के जितने भी सारे प्रॉपर्टीज होते हैं वो सारी की सारी प्रॉपर्टीज यहाँ होने वाली है, यानी हम ये कह सकते हैं कि अपोजिट साइड्स जो है वो पैरेलल होंगे। तो एग्जैक्टली यहाँ पे हम उन बातों को भी लिख देते हैं कि opposite sides are parallel, opposite sides are parallel. जो अपोजिट वाले साइड्स होंगे बेटा पैरेलल, क्यों? क्योंकि ये एक Parallelogram है, इसका मतलब ए बी डी सी के पैरेलल होगा। तो उन बातों को लिख लेते हैं A B parallel D C and, बेटा बड़े ध्यान से समझना, बहुत डिटेल से पढ़ा रहे हैं। ए डी किसके पैरेलल हो जाएगा? बी सी के पैरेलल होगा, तो ए डी पैरेलल बी सी, ठीक है। तो यहाँ पे आपने ऐसा क्यों कहा, क्यों? क्योंकि Rhombus भी एक Parallelogram है। अच्छा, और सारा Parallelogram की प्रॉपर्टीज क्या होती है? अपोजिट साइड्स आर इक्वल। तो यहाँ पे वो बात को भी लिख लेंगे कि opposite sides are equal, opposite sides are equal, यहाँ पे इन बातों को लिख डालेंगे। अपोजिट साइड्स इक्वल मतलब कि ए बी डी सी के बराबर हो गया। ओ शिट, अपोजिट साइड्स इक्वल क्या है? यहाँ पे तो Rhombus है तो इसके ऑल साइड्स इक्वल हैं, तो इसको लिखने का मतलब ये बनता है कि ए बी डी सी के बराबर होगा और ए डी बी सी के बराबर होगा। ये बात भी आप कह सकते हो, Parallelogram में होता है तो वो आप कह ही सकते हो, बट Rhombus होने की वजह से यहाँ पे सभी के सभी साइड्स इक्वल हो गए थे। हाँ, एग्जैक्टली तुम ये कहो तो ज्यादा बेहतर होगा कि अपोजिट एंगल्स इक्वल हो जाएंगे, opposite angles are equal. Opposite angle बेटा इक्वल होंगे। अपोजिट एंगल इक्वल होने का मतलब ये हुआ कि Parallelogram में जो अपोजिट एंगल्स होते थे, जैसे कि ए के बराबर सी हो गया, तो यहाँ पे लिखेंगे angle A is equals to angle C and, और क्या लिखने वाले हो, डी के बराबर बी हो गया तो angle B is equals to angle D. तो ये हो गए आपके अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, ठीक है। Parallelogram में एडजेसेंट एंगल सप्लीमेंट्री होता है, उन बातों को भी यहाँ पे लिख लो। Adjacent angles are supplementary, adjacent angles are supplementary. Supplementary बोले तो क्या होगा बेटा, सप्लीमेंट्री बोले तो वो सम 180 हो जाएगा, यानी ए और बी को ऐड करो, एडजेसेंट है तो 180 होगा। Angle A plus angle B कितना होगा, 180 डिग्री होगा। ठीक उसी तरीके से ए का सब, ए का एडजेसेंट तो बेटा डी भी होगा, तो ए और डी को ऐड करने पे 180 डिग्री आएगा, यानी angle A plus angle D is equals to 180 degree. ऐसे आप और भी एडजेसेंट एंगल को बता सकते हैं और इसके सम को सप्लीमेंट्री बता सकते हैं, ऐड करने पे 180 डिग्री आने वाला है। इतनी सारी चीजें तो आपने समझ लिया, बट मस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो है वो इसके डायगोनल के बारे में चीजों को समझना है। डायगोनल बनाए तो ये ए सी एक डायगोनल हो गया बेटा, और दूसरा कौन हो गया, तो बी डी दूसरा डायगोनल हो गया, ए सी और बी डी। तो यहाँ पे एक बात ध्यान देना कि ये ए सी और बी डी जो है ना वो दोनों एक दूसरे को बाइसेक्ट करता है। बाइसेक्ट करने का मतलब क्या हुआ कि ये वाला इधर से बी डी जा रहा था तो जाते जाते इसको आधा कर दिया और इसको आधा कर दिया, बाइसेक्ट कर दिया, यानी दो टुकड़ों में बांट दिया। यानी आप ये कह सकते हो कि जितना लेंथ ये होगा उतना ही लेंथ ये होगा। अगर इसका मैं नाम रख दूं ओ, तो OC is equals to OA कहोगे। अब देखो ये AC भी कम नहीं निकला, ये भी जा रहा था तो इसको इधर और इधर आधा आधा बांट दिया, यानी दोनों एक दूसरे को हाफ हाफ बांट दे रहा है बेटा, यानी जितना ये OD होगा उतना ही OB होगा। तो एग्जैक्टली हम यहाँ पे लिख देंगे कि डायगोनल्स बाइसेक्ट ईच अदर, लेकिन इसमें एक खास बात ये थी कि दोनों एक दूसरे को आधा आधा तो कर रहा था, लेकिन यहाँ पे एंगल 90 डिग्री बना रहा था बेटा, हर जगह एंगल 90 डिग्री बना रहा था, यहाँ भी 90, यहाँ भी 90, यहाँ भी 90। इसका मतलब हमें ये पता चला कि डायगोनल्स एक दूसरे को बाइसेक्ट तो कर रहे हैं बट परपेंडिकुलरली कर रहे हैं। तो उन बातों को यहाँ पे लिख देते हैं कि डायगोनल बाइसेक्ट ईच अदर, सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी इसकी यही है बेटा, diagonal bisect each other, diagonal bisect each other, एक दूसरे को वो बाइसेक्ट करता है ईच अदर परपेंडिकुलरली। यहाँ पे परपेंडिकुलरली का मतलब समझे बेटा, परपेंडिकुलरली कहने का मतलब ये हुआ कि 90 डिग्री पे वो बाइसेक्ट करेगा। 90 डिग्री बोले तो आपको दोनों के बीच में 90 डिग्री बन रहा होगा, दोनों डायगोनल के बीच में। तो सबसे पहले हम ये कहेंगे OD के बराबर OB हो जाएगा sir, OD is equals to OB होगा एंड और क्या कह सकते हैं OA के इज इक्वल्स टू OC होगा, तो OA is equals to OC, ये तो हो गया बाइसेक्ट ईच अदर किया। अच्छा, बाइसेक्ट करने के बाद में आपको मैं बताऊं कि देखो 90 डिग्री भी बना रहा है तो उन चीजों को भी लिख देना चाहिए। तो यहाँ पे कोई एक एंगल लिख दो, angle COD, angle COD जो है बेटा वो एग्जैक्टली 90 डिग्री है। तो इससे तुम्हें पता चल जाएगा कि जितने भी एंगल्स बन रहे हैं उस डायगोनल के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे वो 90 डिग्री बन रहे होंगे। तो दो कॉन्सेप्ट यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, एक ये डायगोनल वाला कॉन्सेप्ट और ये दूसरा Rhombus वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो इन दोनों कॉन्सेप्ट्स को अगर आप बहुत अच्छे से जान गए तो देन ये समझो कि आपने Rhombus को बहुत अच्छे से जान लिया और समझ लिया, ठीक है। अब उसके बाद Rhombus आपने सीख लिया तो Rhombus के बाद हम लोग चलते हैं नेक्स्ट जो Parallelogram है वो है बेटा एग्जैक्टली Rectangle. तो हम हेडिंग दे देते हैं Rectangle, आप भी हेडिंग दे दो Rectangle. अब ये देखना Rectangle होता क्या है। Rectangle भी एक Parallelogram है जिसके सभी एंगल्स इक्वल होते हैं। A parallelogram, a parallelogram whose all angles are equal, whose all angles are equal. चलो यहाँ पे हमने उसकी डेफिनेशन तो लिख ली, बट अब सारी चीजों को एक एक करके डिटेल से समझना है। Rectangle देख बेटा, ये Rectangle एक ऐसा Parallelogram है जिसके सभी एंगल्स इक्वल होंगे। सभी एंगल्स इक्वल होने का मतलब ये है कि जितना एंगल ये होगा उतना ही ये होगा और उतना ही ये होगा और उतना ही ये होगा। और फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, ये सभी के सभी एंगल इक्वल तो हैं, बट किसके इक्वल हैं, तो एग्जैक्ट 90 डिग्री के इक्वल हैं। तो हम यहाँ पे नेमिंग कर देते हैं, ये एंगल ए बी सी और डी, एक्चुअली ये वर्टेक्स का हमने नाम रख दिया। अब यहाँ पे देखो कौन-कौन से कंक्लूजन पे तुम पहुंचते हैं।
ये Rectangle के बारे में बताया तो डेफिनेशन से हमें ये पता कि सभी एंगल्स इक्वल होंगे। इसका मतलब एंगल ए एंगल बी के इक्वल होगा और एंगल सी एंगल डी के इक्वल होंगे, यानी सभी एंगल्स आपस में इक्वल होंगे। और वो भी किसके इक्वल होंगे बेटा? तो 90 डिग्री के इक्वल होंगे। यानी हम ये कह सकते हैं कि Rectangle इक्वी एंगुलर होगा। इक्वी एंगुलर कहने का मतलब क्या हुआ कि सभी एंगल्स आपस में इक्वल होंगे। अब वो किसके इक्वल होंगे बेटा? तो इक्वी एंगुलर में भी वो राइट एंगल होगा। वो राइट एंगल बोले तो ईच एंगल 90 डिग्री। तो बेटा इक्वी एंगुलर होता है Rectangle, ध्यान में रखोगे। अब आपने समझ लिया कि इक्वी एंगुलर, ये तो मैंने डेफिनेशन से लिख लिया, और ये एक Parallelogram भी है। तो Parallelogram होने की वजह से Parallelogram की जितनी भी सारी प्रॉपर्टीज होती है ना, वो सारी की सारी प्रॉपर्टीज यहाँ पे होंगी। तो उन बातों को आप यहाँ से समझ सकते हैं कि Parallelogram का अपोजिट साइड्स जो है वो पैरेलल होता है। तो एग्जैक्टली ए बी किसके पैरेलल हो जाएगा? डीसी के। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं अपोजिट साइड्स आर पैरेलल, ठीक है, अपोजिट साइड्स आर पैरेलल। ये ऐसा क्यों हुआ बेटा? क्योंकि वो Parallelogram था। तो अपोजिट साइड्स पैरेलल होने का मतलब ये हो गया कि ए बी पैरेलल हो जाएगा डीसी के एंड ए डी पैरेलल हो जाएगा बीसी के। बेटा इक्वल नहीं, यहाँ पे पैरेलल का कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं, तो पैरेलल ए डी पैरेलल बीसी, तो एग्जैक्टली यहाँ पे हम लिखेंगे बीसी। तो अपोजिट साइड्स आर पैरेलल। अच्छा, जब अपोजिट साइड पैरेलल हो गया तो अपोजिट साइड्स इक्वल भी होगा। तो एग्जैक्टली हम उन बातों को भी लिख देंगे कि opposite sides are equal, opposite sides are equal. ये Parallelogram में होता है, हर एक Parallelogram में होता है बेटा अपोजिट साइड्स इक्वल, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे अपोजिट साइड्स आर इक्वल. इसका मतलब ये हुआ कि इस ए बी के इक्वल बेटा डीसी होगा। यहाँ पे लिख डालो A B is equals to D C and और क्या लिख सकते हो कि ए डी के इक्वल बी सी होगा। तो यहाँ पे A D is equals to B C. तो फाइनली तुम्हें ये पता चला कि अपोजिट साइड्स पैरेलल भी होंगे, अपोजिट साइड्स इक्वल भी होंगे, हर एक एंगल 90 डिग्री यहाँ पे होंगे। तो ये सब बातें आपने बहुत अच्छे से समझ लिया। अब डायगोनल के बारे में समझना। यहाँ पे देखो ये डायगोनल एसी एक बनेगा बेटा, एक डायगोनल एसी तुमने बना लिया, और जो दूसरा डायगोनल बनेगा वो बीडी बनेगा या डीबी कह लो। यहाँ पे दो डायगोनल बनेंगे और ये दोनों के दोनों डायगोनल बेटा इक्वल होंगे और इक्वल होते हैं, तो डायगोनल्स आर इक्वल. इन बातों को भी लिख लेते हैं कि डायगोनल्स आर इक्वल, ये डायगोनल्स इक्वल होंगे। अब वो डायगोनल कौन कौन से हो गए? एसी एंड बीडी। तो यहाँ पे लिख दो AC is equals to BD. बात क्लियर हो गया क्या? एसी बीडी के बराबर होगा। अच्छा एक बात तुम्हें पता है, ये जो डायगोनल्स जा रहे थे तो एक दूसरे को बाइसेक्ट भी करते हैं, यानी जितना इधर उतना ही इधर। और फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन कि ये सभी के सभी इक्वल हो जाते हैं, हालांकि जितना इधर उतना ही इधर होगा, ठीक है।
और देखा जाए तो ये सभी के सभी आपस में इक्वल हो जाएंगे, तो हम यहाँ पे ओ दे देते हैं। तो यहाँ पे पहले लिख देते हैं कि diagonals bisect each other, diagonal bisect each other, diagonals bisect, bisect each other, एक दूसरे को वो बाइसेक्ट करते हैं। इसका मतलब ये हो गया कि OA is equals to OC and OB is equals to OD, लेकिन यहाँ पे सभी के सभी पार्ट इक्वल हो जाएंगे, तो OA is equals to OB, OA is equals to OB is equals to OC is equals to OD, ऐसे लिखना पड़ेगा। ये सभी के सभी आपस में क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। तो आपने यहाँ पे जितनी भी सारी चीजें Rectangle से रिलेटेड थी उन सारी के सारी चीजों को आपने पढ़ लिया है, समझ लिया है। तो एग्जैक्टली ये सेकंड Parallelogram था। अब हम चलते हैं थर्ड Parallelogram पे। तो थर्ड Parallelogram जो है बेटा वो तुम्हारा है Square, और Square के बारे में भी यहाँ पे अच्छे से समझ लेना। अब देखो Square के बारे में ये कहा जाता है कि एक्चुअली ये ऐसा Rectangle है जिसके सभी साइड्स इक्वल हैं। A rectangle whose, a rectangle whose all sides are equal, whose all sides are equal, sides are equal, एक ऐसा Rectangle जिसके सभी साइड्स इक्वल हो जाएं। तो देखो Rectangle तुम कैसे बनाओगे बेटा, Rectangle एग्जैक्टली इस तरीके से बनाओगे बेटा, ऐसे बनाएगा ना Rectangle, बट क्या है ना कि इसके इक्वल साइड्स करने हैं, तो हम इक्वल साइड्स कर ले रहे हैं। अभी तक इक्वल नहीं हुआ है, अब I think लग रहा है कि इक्वल हो गया होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम क्या करते हैं ना कि इस साइड को ज्वाइन कर देते हैं। तो अब देखो ये हमारा Square बन चुका है। हम यहाँ पे नेमिंग कर रहे हैं ए बी सी डी, और ये एक ऐसा Rectangle है जिसके सभी के सभी साइड्स जो है वो आपस में कैसे हैं, तो यहाँ पे सभी साइड्स आपस में इक्वल हैं। तो बाय डेफिनेशन, डेफिनेशन के थ्रू हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं कि सभी साइड्स इक्वल हैं, तो ए बी बराबर हो जाएगा बी सी के, और बी सी बराबर होगा सी डी के, और सी डी बराबर होगा डी ए के। ऑल साइड्स आर इक्वल हो गया। अच्छा, जब ये Rectangle है तो इसके ऑल एंगल्स इक्वल होंगे, वो भी क्या होंगे, इक्वी एंगुलर 90 डिग्री के बराबर होंगे, यानी राइट एंगल होंगे। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं angle A is equals to angle B is equals to angle C is equals to angle D. अब वो भी किसके इक्वल बेटा, तो यहाँ पे 90 डिग्री के इक्वल हो जाएगा, तो हम यहाँ पे दे देंगे 90 डिग्री। क्लियर है? अच्छा, ये Rectangle है तो Rectangle एक Parallelogram होता है, तो Parallelogram की जो भी प्रॉपर्टीज होगी वो सारी की सारी प्रॉपर्टीज यहाँ पे फॉलो हो जाएंगे। तो हम ये कह सकते हैं अपोजिट साइड्स आर पैरेलल। तो अपोजिट साइड्स कौन कौन है, तो ए बी पैरेलल डी सी हो जाएगा, एंड, एंड क्या होगा, ए बी पैरेलल डी सी, तो ए डी पैरेलल बी सी होगा, ए डी भी बी सी के पैरेलल हो जाएगा। तो एग्जैक्टली आपने क्या कह डाला यहाँ पे कि अपोजिट साइड्स आर पैरेलल। अच्छा, ऐसा क्यों कहा? ऐसा इसलिए कहा क्योंकि ये एक Parallelogram है, इसीलिए आपने कह दिया कि अपोजिट साइड्स आर पैरेलल, ठीक है।
अब अपोजिट साइड्स यहाँ पे पैरेलल हो गया तो फिर यहाँ पे अब आपको डायगोनल के कॉन्सेप्ट को सीखना है। तो इसके जो डायगोनल्स होते हैं ना बेटा, वो दोनों डायगोनल्स इसके इक्वल होते हैं। जैसे Rectangle के डायगोनल्स इक्वल होते हैं, वैसे भी यहाँ पे हम कह सकते हैं कि diagonals of squares are equal. तो diagonals are equal, diagonals are equal. बेटा हम Square के बारे में पढ़ रहे हैं, Square का डायगोनल इक्वल होगा, इसका मतलब एसी किसके बराबर हो जाएगा, बीडी के बराबर होगा। तो हम यहाँ पे लिख देंगे AC is equals to BD, तो एग्जैक्टली एसी बीडी के बराबर हो जाएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डायगोनल के बारे में, इसको बेटा स्टार लगा करके लिख लो। ये वो ये कॉन्सेप्ट होता है कि इसके डायगोनल एक दूसरे को बेटा बाइसेक्ट कर रहे होंगे, और वो भी कितने डिग्री पे, तो वो भी 90 डिग्री पे, बिल्कुल Rhombus के जैसा, Rhombus के जैसा यहाँ पे बाइसेक्ट कर रहा होगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे diagonal bisect each other perpendicularly, diagonal bisects each other, bisects each other, each other perpendicularly, perpendicularly, ठीक है, यानी एक दूसरे को बाइसेक्ट भी करेंगे और वो भी परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करेंगे। मतलब ये हुआ कि OB is equals to OD हो जाएगा, OB is equals to OD हो जाएगा, एंड यहाँ पे OA is equals to OC होगा, OA is equals to OC होगा। And for your kind information, ये सबके सब आपस में इक्वल भी हो जाते हैं, ये जो चारों है ना वो इक्वल हो जाते हैं। OB is equals to OD is equals to OA is equals to OC, ये बात को भी आप ध्यान में रखेंगे। अच्छा, ये 90 डिग्री पे बना रहे हैं, यानी कि हर जगह 90 डिग्री होगा, हर तरफ से ये बेटा 90 डिग्री होगा। तो एग्जैक्टली हम कोई एक एंगल लिख देते हैं, वहां से तुम्हें समझ में आ जाएगा। जैसे एंगल COD मैंने लिख दिया, तो यह हो गया angle COD is equals to 90 degree. तो फाइनली आपने Square के बारे में सारी की सारी चीजों को देख लिया। तो आज हम लोगों ने बेसिकली इस वाले एक्सरसाइज के इंट्रोडक्शन में Parallelograms के टाइप्स को हम लोगों ने देखा, जिसमें सबसे पहले हम लोगों ने, अ, Parallelogram के टाइप्स में Rhombus को देखा और Rhombus के बारे में सारी चीजों को हम लोगों ने जाना। Rhombus के बाद हम लोगों ने Rectangle को देखा और Rectangle की सारी प्रॉपर्टीज को भी देख लिया, जान लिया, समझ लिया। फिर हम लोगों ने Square को भी देख लिया, ठीक है। और यहाँ पे आपको एक मैं बात ये बता दूं कि जितने भी सारे रेक्टे-, जितने भी सारे स्क्वायर्स होते हैं ना बेटा, वो सभी के सभी स्क्वायर्स Rectangle होते हैं, क्योंकि आपको मैंने डेफिनेशन में ही बताया कि that rectangle whose all sides are equal that is square, यानी कि वैसा Rectangle जिसका सब साइड इक्वल हो जाता है। इसका मतलब Rectangle का एक स्पेशल केस Square है, सभी के सभी Square Rectangle होंगे बट सभी Rectangle Square नहीं होंगे। तो इन बातों को भी तुम नोट्स में लिख लो कि all Squares are rectangle, all squares are rectangle, सभी के सभी स्क्वायर्स बेटा रेक्टेंगल होंगे। बट इसका उल्टा सही नहीं है, वाइस वर्सा हम नहीं कह सकते कि ऑल रेक्टेंगल्स आर स्क्वायर। बेटा ये नोट देकर करके इन बातों को लिख लेना आप, ठीक है ना, एग्जैक्टली, ठीक है। उसी तरीके से ऑल रॉम्बसेस आर Parallelogram, ठीक है, ये तो कॉमन सी बात है, आप यहाँ पे इतनी सारी चीजों को सीख ही गए हैं। तो हमने इन सारी चीजों को बेटा एक एक कर कर करके डिस्कस किया और डिस्कस करने के बाद हमने सारी प्रॉपर्टीज को पढ़ाई। मैं तो आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप फटाफट से इसका नोट्स बनाना, नोट्स बनाने के बाद तुम इसको बहुत अच्छे से रिवाइज किया करना, रिवाइज करने के बाद तुम एक्सरसाइज बनाना, एक्सरसाइज बनाने के बाद हमारे सॉल्यूशन को देखना और अपने सॉल्यूशन से मैच करना। एग्जैक्ट इसके बाद हम सॉल्यूशन का ही लेक्चर लाने वाले हैं, आप बिल्कुल भी स्किप नहीं करोगे, क्योंकि इस सॉल्यूशन से मैं बहुत सारी चीजों को, अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स को मैं सिखाने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारी चीजें आपको क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने पे सीखने को मिलता है। तो आप देखोगे कि मैं कैसे कर रहा हूँ, और इसका सॉल्यूशन तो देखना सबसे ज्यादा मस्ट है तुम्हारे लिए, क्योंकि सॉल्यूशन में ही बहुत सारे नए कॉन्सेप्ट्स निकल करके आएंगे। अभी तो थ्योरी की बात हो गई, वहां हम लोग प्रैक्टिकल कर करके देखेंगे, ठीक है। तो आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please subscribe my channel and share with your friend. ये शेयर करना भी बहुत ज़रूरी है, आप अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दो ताकि वो इस वीडियो का बेनिफिट उठा सके, और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट कर कर करके हमारे पढ़ाने का जो तरीका है और आपको कितना समझ में आता है ये सारी चीज़ें हमें बताना अपने फीडबैक में। आपके फीडबैक का मुझे इंतजार रहेगा। फिर मिलते हैं किसी Next lecture में। आज की कहानी यहीं तक। ओके बाय, गुड नाइट।